Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 20 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, तो ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs funda ऐप पर ही अवेलेबल हो पाएगा। तो ये सभी टॉपिक्स हैं जो हम आपको PDF फॉर्मेट में प्रोवाइड कराते हैं। तो कोई भी अगर आपका डाउट होगा हमारा PDF कोर्स परचेज करने संबंधित, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 19 जनवरी को पढ़े गए Current Affairs क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। आईआईएम कोझिकोड और इंडियन बैंक ने इंड स्प्रिंग बोर्ड स्कीम के तहत स्टार्टअप को फंडिंग करने के लिए एक पैक्ट साइन किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के दावोस एजेंडा के तहत स्टेट ऑफ द आर्ट इस थीम पर एक स्पेशल एड्रेस दिया है। कोटक महिंद्रा बैंक ने same day settlement feature launch किया है मर्चेंट्स के लिए। कर्नाटका ने नेशनल स्टार्टअप अवार्ड्स 2020 में 2021 में सबसे ज़्यादा अवार्ड्स जीते हैं। 46 नेशनल स्टार्टअप अवार्ड्स दिए गए हैं और इनमें से 14 कर्नाटक के पास गए हैं। इंडिया डिजिटल समिट का 16वां एडिशन ये Internet and Mobile Association of India IAMAI द्वारा आयोजित किया गया है। देहात इसने B to B agri input market place startup Helicrofter को एक्वायर किया है। ऑटोमोटिव स्किल्स डेवलपमेंट काउंसिल और हीरो मोटोकॉर्प इन दोनों ने ही हाथ मिलाया है, किस लिए? For two wheeler short term training course के लिए। नोटेड जाने माने जर्नलिस्ट कमाल खान, इनका हाल ही में निधन हो गया है। शिप रॉकेट इसने रॉकेट बॉक्स को एक्वायर किया है। गुजरात ने यदि हम फिस्कल ईयर 22 के फर्स्ट थ्री क्वार्टर्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट गुजरात में हुई है। आरसी गंजू एंड अश्विनी भटनागर इन दोनों ने ही एक बुक लिखी है जिसका नाम है ऑपरेशन खात्मा। पैरा एथलीट कमलकांत नायक, इन्होंने 24 घंटे में 213 किलोमीटर व्हील चेयर पर डिस्टेंस कवर की है और इसी के साथ Guinness book of world record में जगह बनाई है। आईएनएस कोची ने रशियन नेवी के साथ पासेक्स एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया है। नवदीप कौर, इन्होंने मिसेस वर्ल्ड 2022 में बेस्ट नेशनल कॉस्ट्यूम अवार्ड जीता है। दुबई ने इन्फिनिटी ब्रिज ओपन किया और Kerala first ever world deaf T twenty cricket championship इसको होस्ट करेगा 2023 में। तो चलिए फिर अब देखते हैं 20 जनवरी के सभी Current Affairs.
अगले थल सेना उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है। So Manoj Pande has been appointed as the next vice chief of army staff. देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने eastern army commander lieutenant general Manoj Pande को chief of army staff, next vice chief of army staff नियुक्त किया है। आपको जानना चाहिए general Pande lieutenant general CP Mohanty इनकी जगह लेंगे। एयर इंडिया के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Vikram Dev Dutt has been appointed as the new chairman and managing director of Air India. तो देखिए, सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं विक्रम दत्त, विक्रम देव दत्ता, इनको एयर इंडिया का new chairman and managing director बनाया गया है। और आपको हाल ही में मालूम होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एयर इंडिया को सेल कर दिया है टेलिस प्राइवेट लिमिटेड को, जो कि एक स्पेशल पर्पस व्हीकल है टाटा सन्स का। आपको जानना चाहिए जो ये एयर इंडिया है, इसको फाउंड किया था जहांगीर रतनजी दादाबॉय टाटा यानी जेआरडी टाटा ने 1932 में, 1932 में, तब इसका नाम टाटा एयरलाइंस रखा गया था। उसके बाद आपको जानना चाहिए टाटा एयरलाइंस ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई 1946 में, तब इसका नाम रखा गया एयर इंडिया। और 1953 में इसको नेशनलाइज किया गया और इसको दो ब्रांचेस में बांटा गया, डोमेस्टिक एयरलाइन और इंटरनेशनल कैरियर। भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद यानी आईसीएचआर नई दिल्ली के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है। Sir Raghuvendra Tanwar has been appointed as chairman of the Indian Council of Historical Research, New Delhi. तो रघुवेंद्र तंवर जो कि कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, इन्हें Indian Council of Historical Research New Delhi में चेयरमैन पद पर नियुक्त किया गया है तीन साल के लिए। हाल ही में एस दोरैराजी का निधन हो गया है। वह एक उल्लेखनीय क्या थे? हिस्टोरियन थे, साइंटिस्ट थे, पॉलिटिशियन थे या फिर जर्नलिस्ट थे? सही आंसर ऑप्शन डी है। So recently S Dorairajan passed away, he was a notable journalist. तो वेटरन जर्नलिस्ट थे, तमिलनाडु से थे, सत्तर साल की उम्र में इनका निधन हो गया है। आपको जानना चाहिए इन्होंने Press Trust of India, the Hindu, Frontline और लिंक में कार्य किया। पंद्रह जनवरी को सेना दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्रपति के अंगरक्षक के साथ एक घोड़े को थल सेना अध्यक्ष प्रशस्ति से सम्मानित किया गया है। इस घोड़े का नाम बताइए। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है। A horse with the President's bodyguard was awarded the Chief of the Army Staff Commendation on the eve of Army Day on January 15 for exemplary services. The name of the horse is Virat.
देखिए, विराट, दर्मी, हीना, इन तीनों को ही chief of the army staff commendation इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। और आपको जानना चाहिए, विराट तो हॉर्स है, है ना, जो प्रेसिडेंट के बॉडीगार्ड हैं उन्हीं में ही, उन्हीं के ही हॉर्स में है ये विराट, इसका नाम है हॉर्स का। और जबकि जो दर्मी है और हीना है ये दोनों ही आर्मी डॉग्स हैं। कौन सा देश अपनी राजधानी को नुसंतारा में स्थानांतरित करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। So Indonesia will relocate its capital to Nusantara. ये जानेंगे आप, ये इंडोनेशिया है। आगे बात करते हैं इस बारे में। देखिए, इंडोनेशिया की पार्लियामेंट ने एक लॉ, एक कानून को पास कर दिया है, एक बिल को पास किया है और वो कानून बन जाएगा। तो जिसमें इन्होंने ये कहा है कि हम अपनी कैपिटल जकार्ता से रीलोकेट करेंगे, क्योंकि जो जकार्ता है इसका इनका कहना है कि ये स्लोली जो है सिंक होता जा रहा है, इसलिए जकार्ता के बदले अब बोर्नियो आइलैंड पर इनकी कैपिटल बनेगी और इसका नाम है नुसांतरा। बाकी आपको जानना चाहिए इंडोनेशिया की करेंसी इंडोनेशियन रुपया है। प्रेसिडेंट हैं जोको विडोडो। अच्छा, कई बार आप देखेंगे एग्जाम में, एसएससी एग्जाम हो, रेलवे टाइप के एग्जाम हो या फिर आपके पीसीएस लेवल के एग्जाम हो, वहाँ पर कभी-कभी वोल्केनो पूछ लिया जाता है कि ये वेलकोनो वोल्केनो किस कंट्री में है, एक्टिव है या फिर जो डोरमेंट वोल्केनो होते हैं। तो याद रखिएगा कई बार सही ऑप्शन जो है उसमें इंडोनेशिया होता है, क्योंकि इंडोनेशिया में ही कई सारे वोल्केनो मिलते हैं। तो मैं कुछ प्रमुख वोल्केनो के आपके नाम बता रहा हूँ, इनको आप जरूर याद रखिएगा यदि आप एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट के कोई एग्जाम देते हैं। देखिए, Krakatoa, Lake Toba, Mount Tambora, Mount Merapi, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। माउंट मेरापी यदि आप तैयारी कर रहे हैं कई सालों से तो आप जानते होंगे, इसका नाम आपने जरूर सुना होगा। और लास्ट है माउंट सिनाबंग। तो ये सभी वोल्केनो इंडोनेशिया में है, पूछ लिए जाते हैं आपके एग्जाम में, इसलिए मैंने स्पेशल यहाँ पर मेंशन कर दिया है। बॉक्सर लवलीना बोरगोहेन को किस राज्य में डीएसपी के रूप में नियुक्त किया गया है? आसाम, मणिपुर, नागालैंड या फिर मेघालय? सही आंसर ऑप्शन ए है। Boxer Lovlina Borgohain appointed as DSP in Assam. देखिए, ओलंपिक ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हैं लवलीना बोरगोहेन, आप सभी इन्हें जानते होंगे। तो इन्हें ट्रेनी डिप्टी सुपरिटेंडेंट यानी डिप्टी एसपी इनको आसाम पुलिस में नियुक्त किया गया है। अच्छा, ये याद रखिएगा, the pugilist scripted history last year by becoming the first sport person from Assam to win an Olympic medal. Pugilist, pugilist का मतलब होता है जो बॉक्सर होते हैं, ये आप याद रखिए। कभी-कभी इस तरह की टर्म भी अलग से यूज़ करते, यूज़ हो जाती है। जैसे रिकर्व आपसे पूछ लिया गया था बैंक के एग्जाम में, इस तरह पूछा जा सकता है कि प्यूजिलिस्ट किससे संबंधित है, तो आंसर क्या होगा आपका, बॉक्सिंग से संबंधित है।
तो टोक्यो गेम्स में इन्होंने मेडल जीता है, ब्रॉन्ज मेडल। हाल ही में शांति देवी का निधन हो गया, वह एक उल्लेखनीय क्या थी? सही आंसर ऑप्शन डी है। Recently Shanti Devi passed away, he was a notable social activist. ये सोशल है, सोशल एक्टिविस्ट। तो पद्मश्री अवार्डी रही हैं और सोशल एक्टिविस्ट रही हैं शांति देवी। इनका हाल ही में निधन हो गया है, ये याद रखिएगा, ये उड़ीसा के रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट से थी। बाकी आपको जानना चाहिए कि पिछले साल ही जनवरी 25 को प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया था, क्योंकि इन्होंने जो माओवादी हिट एरिया है रायगढ़ रीजन, वहाँ पर इन्होंने काफ़ी सोशल वर्क किया है। तो मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपके लिए, यदि ओबिचुरी की हम बात करें। सिडनी टेनिस क्लासिक 2022 फाइनल में पुरुषों का एकल खिताब जीतने के लिए एंडी मरे को किसने हराया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Aslan Karatsev defeated Andy Andy Murray to lift men singles title at Sydney Tennis Classic 2022 final. देखिए असलान करात्सेव ये रशिया के टेनिस प्लेयर हैं और इन्होंने three time grand slam champion Andy Murray जो कि ब्रिटेन के हैं, इन्हें हराकर men's Sydney tennis classic singles final जीत लिया है। आपको जानना चाहिए वीमेंस सिंगल्स यहाँ पर स्पेन की पाउला बाडोसा ने जीता है। मेंस डबल जीता है यहाँ पर जॉन पीर्स और फिलिप पोलाशेक ने, और विमेंस डबल जीता है यहाँ पर अन्ना दनिलिना और बेट्रिस हदाद माया ने। इब्राहिम बाबकर कीता जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? सही आंसर ऑप्शन ए है। Ibrahim Boubacar Keita who died recently was the former president of Mali. तो माली के ये फॉर्मर प्रेसिडेंट थे और इनका छिहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया। ये आप देख सकते हैं माली अफ्रीकन कंट्री है। बाकी आपको जानना चाहिए माली की कैपिटल बामाको है, करेंसी है West African CFA franc. Dion Lendore जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस स्पोर्ट्स इवेंट से संबंधित थे? पोलो, स्प्रिंटिंग, स्विमिंग या फिर जेवलिन थ्रो? सही आंसर ऑप्शन बी है। Dion Lendore who passed away recently was known for sprinting. तो देखिए काफ़ी जाने माने स्प्रिंटर रहे, ओलंपिक और वर्ल्ड मेडलिस्ट रहे हैं डियोन लैंडोर, और इनका हाल ही में एक अनफॉर्चुनेट कार क्रैश में जो है इनका निधन हो गया है और ये उनतीस साल के ही थे। आपको जानना चाहिए इन्होंने 2012 के लंदन ओलंपिक गेम्स में त्रिनिदाद एंड टोबैगो के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता था।
Rebels against the Raj, western fighters for India's freedom किस प्रमुख लेखक और इतिहासकार की एक नई किताब है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। So leading author and historian Ramchandra Guha is the author of the book titled Rebels Against the Raj, Western Fighters for India's Freedom. देखिए रामचंद्र गुहा की जितनी भी बुक्स हैं, आपने इनका नाम सुना होगा, काफ़ी फेमस इतिहासकार हैं, तो इनकी बुक्स पूछ ली जाती है एग्जाम में। और भी आप बुक्स जरूर सर्च कीजिएगा और ये वाली बुक तो आप जरूर याद रखिएगा, पूछी जा सकती है एग्जाम में। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने फ्रांस में राष्ट्रीय पर्वतारोहण और संबद्ध खेल संस्थान द्वारा आयोजित भारत के पहले बहुआयामी साहसिक खेल अभियान को हरी झंडी दिखाई है। आपको बताना है जो ये राष्ट्रीय पर्वतारोहण और संबद्ध खेल संस्थान यानी NIMAS है, ये किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। सो रक्षा मंत्री Rajnath Singh flagged in India's first multi dimensional adventure sports expedition conducted by National Institute of Mountaineering and Allied Sports in France. N I A M N I M A S is located in Arunachal Pradesh, यानी कि यही वाला जो स्पोर्ट्स कॉलेज ये है इंस्टीट्यूट, ये ये अरुणाचल प्रदेश में। जानेंगे इसके बारे में तो देखिए National Institute of Mountaineering and Allied Sports, इसने फ्रांस में एक इंडिया का first multi dimensional adventure sports expedition इसको जो है कंडक्ट किया है और इसको हरी झंडी हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह इनके इनके द्वारा दिखाई गई है। तो इसमें जो भी हमारी टीम रही हमारी ओर से, इन्होंने 250 किलोमीटर की विंटर ट्रैकिंग की है एल्प्स माउंटेन रेंजेस पर, जो कि काफ़ी टफ भी है। ठीक है, 250 किलोमीटर की ट्रैकिंग की है। बाकी आपको जैसा मैंने बताया है कि National Institute of Mountaineering and Allied Sports NIMAS ये अरुणाचल प्रदेश के वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट के दिरांग में स्थित है। निम्नलिखित में से किसने स्टूडेंट लर्निंग असेसमेंट परख पोर्टल लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है। So AICTE launched a portal of student learning assessment यानी कि परख। आप सभी जानते हैं AICTE का मतलब क्या है? All India Council for Technical Education. तो इसने देखिए दो प्रोग्राम लॉन्च किए हैं जिसमें कि स्टूडेंट्स और टीचर्स दोनों का बेनिफिट है। पहला प्रोग्राम है स्टूडेंट्स लर्निंग असेसमेंट परख और दूसरा है National Initiative for Technical Teachers Training NITTT। जानेंगे इसके बारे में तो देखिए जो परख प्रोग्राम है इसमें क्या है, जो भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं और स्कूल्स हैं, इनके जो भी स्टूडेंट्स और फैकल्टी मेंबर्स हैं इनका असेसमेंट कंडक्ट कराया जाएगा इसके तहत, परख प्रोग्राम के तहत। और जो दूसरा है NITTT, इसमें क्या है, जो टीचर्स हैं अब उनको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग और सेमेस्टर बेस्ड मेंटरशिप जो है छात्रों को प्रोवाइड करानी होगी।
किस मंत्रालय ने 17 जनवरी 2022 से 21 जनवरी 2022 तक ओपन डेटा वीक की शुरुआत की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Ministry of Housing and Urban Affairs has initiated open data week from 17 January 2022 to 21 January 2022। तो Ministry of Housing and Urban Affairs इन्होंने ओपन डेटा वीक को ओपन करने की घोषणा कर दी है। और आपको बता दें मिनिस्ट्री के अनुसार इसमें जो है 100 स्मार्ट सिटीज़ पार्टिसिपेट करेंगी, जो भी सरकार, जो भी स्मार्ट सिटीज़ का जिनके पास कार्यभार है स्टेट्स में, है ना, तो वो क्या करेंगे, स्मार्ट सिटीज़ से संबंधित जितना भी डेटा है उसको पोर्टल पर अपलोड करेंगे। तो उसको बोला गया है ओपन डेटा वीक। कई तरह की जानकारी यहाँ पर जानने के लिए मिलेगी। कौन सी कंपनी टोरंटो वाटरफ्रंट मैराथन का टाइटल स्पॉन्सर और टेक पार्टनर बन गया है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है। So TCS has become the title sponsor and tech partner of Toronto Waterfront Marathon. देखिए टीसीएस यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, इसने कनाडा रनिंग सीरीज के साथ टाई अप किया है, जिसके तहत ये Toronto waterfront marathon and virtual race के लिए टाइटल स्पॉन्सर के साथ साथ official IT service and technology consulting partner भी बन गया है। और हाल ही में हमने पढ़ा था कि टाटा ग्रुप 2022 और 2023 आईपीएल एडिशन के लिए टाइटल स्पॉन्सर बना है। तो दोनों ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं आपके लिए। चलिए देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Who took over as the 24th Chief of Indian Coast Guard? Answer is V.S. Pathania. Which bank has announced the launch of green fixed deposits? IndusInd Bank. PM Narendra Modi launched blockchain-based digital degrees at which IIT? Answer is IIT Kanpur. Bina Panki multi-product pipeline inaugurated in which state? Answer is UP. तो कानपुर में इन्होंने इनोग्रेट किया है। आपको जानना चाहिए बीना जो है ये मध्य प्रदेश में और पानकी है उत्तर प्रदेश में। 356 किलोमीटर की ये पाइपलाइन है और भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा इसको ऑपरेट किया जाएगा। Union Home Minister Amit Shah inaugurated Bharat Darshan Park in which state और यूटी? Answer is Delhi. और आप में से कई स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर दिए हैं, कुछ को एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है, आता था तो वो भी काफ़ी सराहनीय है, उन्होंने आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। चलिए देखते हैं आज के हमारे इंग्लिश के शब्द। Krishna water dispute, Justices Chandrachud Bopanna recuse from case. तो हमारा आज का शब्द आप समझ ही गए होंगे, हमारा आज का शब्द है रिक्यूज। तो देखिए रिक्यूज का मतलब क्या हुआ? रिक्यूज का मतलब है to say that a जज और a member of a jury should not be involve in a trial because they have a special interest in its final result. देखिए ये कृष्णा वाटर डिस्प्यूट से संबंधित कोई केस होगा तो कोई जज होते हैं जो इसकी हियरिंग सुनते हैं, है ना, जो इस पर अपना फैसला सुनाते हैं। तो इसमें जो है चंद्रचूड़ और जस्टिस बोपन्ना, ये दोनों भी शामिल किए गए थे इस केस में, लेकिन अब इन्होंने अपने आप को अलग कर लिया इस केस से। तो उस अलग करने को बोलते हैं रिक्यूज। ज़्यादातर ये आपको केसेस में ही मिलेगा, जज जब कोई जज अपने आप को किसी चीज़ से अलग कर लेता है, किसी फैसले से या यानी या किसी केस से, उसको बोलते हैं रिक्यूज। तो रिक्यूज का मतलब क्या हुआ, खुद को अलग कर लेना। क्यों करता है? क्योंकि जो ये आपके जो जस्टिस होते हैं किसी ना किसी तरह से उस केस से संबंधित होते हैं, एक्सटर्नली किसी ना किसी चीज़ से उससे संबंधित होते हैं। मान लीजिए कि जो जस्टिस चंद्रचूड़ या जस्टिस बोपन्ना है, ठीक है, इनका कोई रिलेटिव है, ठीक है, जो कि इसमें किसी पद पर आसीन है। इस तरह से भी हो सकता है कि हम आपको फेवर कि इस तरह से एक वो आ जाता है ना कि कि एक की पार्शलिटी आपने की है, आपका कोई जानने वाला इस डिस्प्यूट से संबंधित था तो आपने इसलिए इसके फेवर में फैसला सुना है, है ना। तो इस तरह से भी कई सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो इसलिए ताकि उसकी जो निष्पक्षता बनी रहे फैसले की, तो इसलिए जो जज होते हैं वो अपने आप को अलग कर लेते हैं, किसी भी तरह यदि वो उससे लिंक हो तो अलग कर लेते हैं। I hope आप इस बात को समझ गए होंगे। मान लीजिए किसी स्टेट का आ, कोई केस है, है ना, और उस स्टेट का कोई विवाद चल रहा है, तो वो सुप्रीम कोर्ट में आ गया है, अब कोई जज के पास हो गया है। अब वो जज उस स्टेट की हाई कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस भी रहे हों, है ना, उस हाई कोर्ट के जो है चीफ जस्टिस रहे हों, तो वो जज अपने आप को अलग कर लेते हैं कि मैं यहाँ का जो है चीफ जस्टिस रहा हूँ, तो मेरे पे कहीं ऐसा ना कोई कहे कि इसने जो है अपने स्टेट के बारे में जो है वो लगाया है, अपने स्टेट के पक्ष में इसने फैसला सुना है, या फिर वो उसी स्टेट का हो तब भी वो अपने आप को अलग कर लेता है, है ना। चलिए दूसरा देखते हैं, Women's body recovered after boat capsized in Bihar's West Champaran district. तो आप समझ गए हो हमारा हमारा जो शब्द है ये है कैप्साइज्ड। कैप्साइज्ड का मतलब क्या होता है? To turn over in water, तो पानी में पलट जाना। जब कोई नाव पानी में पलट जाती है, यात्रियों से भरी हो, कई सारे लोग हों उसमें, वो पलट जाए, उसको बोलते हैं कैप्साइज्ड, जैसा कि आप ये सीन देख रहे हैं। तो ये शब्द तो आपको बहुत ज़्यादा बार मिलेगा देखने के लिए, है ना। अगर आपके पास मान लो ये हेडलाइन ना होती और केवल कैप्साइज आपसे पूछ लिया होता तो कई सारे एस्पिरेंट्स हैं जो नहीं बता पाते, है ना। लेकिन ये जब हेडलाइन मिल गई तो हमें ऐसा लगता है अरे ये तो सब हम जानते हैं, क्योंकि सीधा सीधा आंसर मिला कि वुमेन की बॉडी जो है रिकवर कर दी गई after boat capsize in Bihar West Champaran district, है ना। बोट है तो यानी कि डूब गई होगी या पलट गई होगी, तो ऐसे समझा जा सकता है। लेकिन यदि आपको एक अलग से शब्द दे दिया जाए या पैराग्राफ में कुछ अलग सा दे दिया जाए, है ना, फीलर्स में, तो आपको ये समझना थोड़ा टफ हो जाएगा। तो दोनों शब्द काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में आप पक्का उसको नोट कर रहे हैं ना, क्योंकि तभी इसको आगे चलाने का हमारा जो मकसद है वो सफल होगा यदि आप इनको शब्द को नोट कर रहे हैं। एक जनवरी से हमने शुरुआत की थी और अब 20 जनवरी हो गई है, है ना। मेरे हिसाब से कम से कम आपसे बीस से पच्चीस शब्द आपके पास होने चाहिए जो अच्छे स्टैंडर्ड वर्ड हैं, जो आपको डेली न्यूज़पेपर में मिल जाएंगे। क्योंकि मैंने आपको कहा था कि डेढ़ या दो महीने बाद, है ना, मैं आपसे पूछूंगा कि अब आप न्यूज़पेपर पढ़ के देखिए और बताइए आपको ये शब्द मिले कि नहीं मिले। ये आपको मिलते रहेंगे, ये शब्द ही रोटेट होते रहते हैं न्यूज़पेपर में। तो इसको आप ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आप इनको नोट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तभी इस चीज़ को देखिए आगे करने का फ़ायदा है, वरना इसमें अब देखिए काफ़ी टाइम इसमें भी लगता है, है ना। तो यदि आप लोग अच्छा रिस्पॉन्स नहीं करेंगे तो फिर आगे कैसे इसको फॉरवर्ड कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं आज के assignment. What is GitHub? India mark the first anniversary of the nation wide vaccination drive against COVID nineteen on which date? तो भारत ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन की अपनी फर्स्ट एनिवर्सरी कौन सी डेट को मनाई है, ये आपको बताना है। दे, देश के mentor programme is related to which state और UT? What is the latest value of foreign currency reserve of India in the week ended December thirty first? Prime Minister Narendra Modi inaugurated how many new government medical colleges and the new campus of the Central Institute of Classic Tamil in Tamil Nadu, Classical Tamil in Tamil Nadu. तो देखिए कितने जो ये आपका Central Institute of Classical Tamil है तमिलनाडु में, तो इसका नया कैंपस और कितने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में तमिलनाडु में इनॉग्रेट किए हैं, ये आपको बताना है। तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसको छोड़िए। साथ ही आप Current Affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज जैसा हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ और फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.